बिच रसोई में आपका स्वागत है आज मैं क्रिश्पी आलू फ्राइख की रेसेपी शेयर करने वाली हूँ और ये बच्चे हो या बढ़े हो क्रिश्पी आलू फ्राइख सबको बहुत पसंद आती है तो उमीद है कि ये रेसेपी भी आपको पसंद आएगी और यह बहुत अलू को इसमें हदी पौर्डर जाल मिर्च पौर्डर मेथी पौर्डर जङए यूज़ किया है साथ से आठ कल्या लासुनकिया सब्सक्राइब काली मिर्च पौर्डर जिये हैं गब सब्सक्राइब काट लिए हैं अब सबसे पहले हम आलू को काट लेंगे तो आलू को इस तरह से हम काट लेंगे बारिक बारिक काटेंगे तो इसमें हम आलू को बारिक काटेंगे तब ही आलू क्रिस्प फ्राई होगा और हम आलू को काटेंगे और पानी में डाल लेंगे हम लंबे आलू काटेंगे तो भी हम पतले पतले काटेंगे हम अपने मन पसंद कटिंग करेंगे लेकिन पतले काटेंगे आलू को इस तरह से आलू काट कर हम पानी में डालते जाएंगे सब आलू कट गया है अब हम इसको दो से तीन पानी आलू को धोलेंगे इसका स्टार्च निकाल लेंगी तो एक बार और मैं आलू को धोलेती हूँ इस तरह से आलू धोल चुका है अब हम इसे फ्राई करेंगे गैस वन करेंगे और कड़ाई को चड़ा देंगे और कड़ाई गरम करेंगे जब गरम हो जाए तो इसमें सर्सो का तेल डाल देंगे सर्सो के तेल गरम होने के बाद इसमें हम मेथी दाना डाल देंगे और मेथी दाना हम dark brown तक fry करेंगे तब इसमें हम आलू डालेंगे जब मेथी दाना brown हो जाये तो उसके बाद दो मिनट के लिए हम इसको high flame पर लगातार हम आलू को भूनते रहेंगे लगातार इसको चलाते रहेंगे, अब 15 से 20 सेकेंड के लिए इसको थोड़ी दिर के रख देंगे, उसके बाद हम लहसुन कूट लेते हैं, जब तक आलू फ्राई हो रहा है, इस तरह से लहसुन को दरदरा हम कूट लेंगे, और आलू थोड़ा क्रिस्प हो गया है, अब इसम नमक एड़ करेंगे, तो हम नमक स्वात के नुशार लेंगे, और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, अब इसमें हम लहसुन डाल देंगे, लहसुन को भी हम फ्राई कर लेंगे, अच्छी तरह से इसमें फ्राई हो जाएगा, तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, इसमे हम चलाते रहेंगे और इसको हम फैला देंगे फैला देंगे 15 से 20 सेकन के लिए फैला देंगे थोड़ी देर के लिए यह प्रोसेस उम 2-3 बार करेंगे ता कि आलू कृस्प हो जाए उसके बाद हम फिर से चला लेंगे और इसमे हम हरी मिर्च डाल देंगे हरी मिर्च को हम बार में डालेंगे ताकि इसका कलर गरीन रहे और इसको लगातार हम fry करते रहेंगे medium flame पर इस तरह से हम फैला लेंगे 15-20 सेकंड फिर इसको हम चलाएंगे इस तरह से हम आलू को crisp करेंगे तो आलू क्रिस्प हो गया है और इसे हम किनारे कर देंगे आलू को इस तरह से और बीच में ये एक्स्टरा तेल जो भी होगा इसे ये निकल आएगा और गैस आफ करते हैं, थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं थोड़ी देर के बाद आलू में तेल निकल गया है इस तरह से जो भी एक्स्ट्रा तेल है निकल गया है और बहुत अच्छा क्रिस्प हुआ है आलू इस तरह से बहुत अच्छा फ्राई हुआ है तो आलू फ्राई की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज लाइक चरूर कीजि थेंक यू